जय हिंद, welcome to Vijaypath Education Palampur. आप सभी का अप्रैल 2024 के मंथली currentaffairs में हार्दिक स्वागत है। इसके साथ साथ weekly quiz, weekly one liner question के लिए आप हमारे एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको पीडीएफ भी मंथली एंड वीकली प्रोवाइड करवाई जाती है। अप्रैल 2024 के currentaffairs के साथ मैं आपसे जुड़ चुका हूं। इससे पहले अगर आपने अभी तक currentaffairs नहीं देखा है जैन, फैब एंड मार्च का, तो उसकी भी वीडियो आपको एप्लीकेशन के ऊपर प्रोवाइड करवा दी गई है। यूट्यूब के ऊपर भी आप currentaffairs के टैब के ऊपर प्लेलिस्ट में आप उसको देख सकते हैं। currentaffairs आपके exam, banking, SSC, railway, defence, all state government exam के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। हिमाचल में अभी जितने भी एग्जाम आपके हुए हैं, चाहे पीजीटी का एग्जाम हो, सेट का एग्जाम हो, तो उसमें currentaffairs जो है वो मेन रोल प्ले करता है। तो currentaffairs आपके डिफरेंट एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। सबसे पहले कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन को हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे, देन इसके बाद इन्हीं एमसीक्यू क्वेश्चन को हम वन लाइनर फॉर्म में भी बाद में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन रहेगा, एकल कोशिकाओं के अध्ययन के लिए सेलुलर और आणविक प्लेटफॉर्म केंद्र सी कैंप द्वारा विकसित प्लेटफॉर्म का नाम क्या रखा गया है? आपको नेम बताना है उस प्लेटफॉर्म का जिसको डेवलप किया गया है centre for circular and molecular platform, जिसको सी कैंप के द्वारा समझा जाता है, जिन्होंने सिंगल सेल के ऊपर स्टडी की है। तो उस का जो सही आंसर यहाँ पे रहेगा वो है ऑप्टी ड्रॉप। ऑप्टी ड्रॉप इसका राइट आंसर है। ये आपके जितने भी currentaffairs के क्वेश्चन हैं, ये आपके all India level, international level and state level के क्वेश्चन आपके लिए रहेंगे। इसकी कुछ डिटेल्स भी यहाँ पे लिखी गई है, तो आप उस डिटेल्स को भी यहाँ से स्टडी कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए एंड currentaffairs के टैब में आपको मंथली, वीकली एंड डेली की पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, नागर विमानन मंत्रालय और डिजी यात्रा फाउंडेशन के द्वारा मनोहर हवाई अड्डे पर शुरू की गई बायोमेट्रिक प्रणाली का नाम क्या है? आपको बताना है कि अभी हाल ही में मनोहर एयरपोर्ट के द्वारा ministry of civil aviation and Digi Yatra foundation के द्वारा बायोमेट्रिक सिस्टम लॉन्च किया गया है, उसका नाम क्या रखा गया है? तो सही आंसर उसका रहेगा वो है डिजी यात्रा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। गोवा के मनोहर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे ने हवाई यात्रियों के लिए बायोमेट्रिक सक्षम डिजी यात्रा प्रणाली की शुरुआत की है।
जिसमें जब कोई व्यक्ति विमान में चढ़ता है तो उस बायोमेट्रिक की हेल्प से चेहरे की पहचान की जाती है। एक नई टेक्नोलॉजी जो है वो हाल ही में स्टार्ट की गई है और एग्जाम में क्वेश्चन कुछ इसी तरीके के क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं, किस नई टेक्नोलॉजी का यूज अब इंडिया कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर थ्री, उभरती प्रौद्योगिकियों को विनियमित करने और एआई जोखिमों का आंकलन करने के लिए किन दो देशों ने पहले द्विपक्षीय एआई सुरक्षा समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ऐसी कौन सी दो कंट्रियाँ हैं जिन्होंने एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर एग्रीमेंट साइन किया है ताकि जो भी एआई के रिस्क हैं उनको हम समझ सकें, उनको असेस कर सकें। तो अभी हाल ही में इंटरनेशनल लेवल पे एआई का यूज़ किया जा रहा है। तो सबसे पहले जो हस्ताक्षर किए गए हैं इस समझौते में अमेरिका और ब्रिटेन के द्वारा समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। इसमें बना, इसमें ये बताया गया कि जितना उपयोग हम एआई का आज इंटरनेशनल लेवल पे करते जा रहे हैं, चाहे इंडिया है या अदर कंट्री है, एआई का यूज़ सबसे ज़्यादा हो रहा है, लेकिन इससे जो जुड़ी हुई प्रॉब्लम्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल हैं। तो उस चीज़ को समझने के लिए हाल ही में अमेरिका और ब्रिटेन, ब्रिटेन के बीच में सुरक्षा समझौता पर हस्ताक्षर किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर, होटल निवेश सम्मेलन दक्षिण एशिया में 2024 में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और जो भी अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं वो भी काफी ज्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। यूनिक लेवल के क्वेश्चन होते हैं थोड़े से। तो इसमें पूछा गया है कि लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसे दिया गया है, जो अभी हाल ही में कॉन्फ्रेंस हुई थी साउथ एशिया 2024। सो इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है कपिल भाटिया जी को, जो कि इंटरग्लोब एंटरप्राइजेस के चेयरमैन हैं, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन हैं। तो इनको जो है वो सम्मानित किया गया है इस लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से। ये 3 अप्रैल 2024 को बेंगलुरु में आयोजित हुआ था और इनको कपिल भाटिया जी को इस अवार्ड से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्लोवाकिया के संसद अध्यक्ष पीटर पेलेग्रिनी ने राष्ट्रपति चुनाव के दूसरे दौर में जीत हासिल की है। तो आपको बताना है कि <clears throat> स्लोवाकिया किसकी राजधानी है, किस देश की ये राजधानी है। वहां के अभी हाल ही में नए राष्ट्रपति चुने गए हैं जिनका नाम है पीटर पेलेग्रिनी। इन्होंने 53.26 प्रतिशत के साथ राष्ट्रपति चुनाव जीता है और बताना है कि किस देश की ये राजधानी है स्लोवाकिया, तो ये है ब्रातिस्लावा। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़े से इंटरनेशनल लेवल के क्वेश्चन है, क्योंकि एग्जाम में कई बार इस तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा 2024 जापानी ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता? हाल ही में जापानीज ग्रैंड प्रिक्स का आयोजन किया गया 2024 का, तो ये किसके द्वारा जीता गया है? इसके विजेता है मैक्स वेरस्टैपेन। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। ये फॉर्मूला वन जो रेस होती है उसकी ये चैंपियनशिप में इन्होंने हासिल किया था, आ, उन्होंने पार्टिसिपेट किया था और उसके बाद इनको जो है वो जीत वहां पे हासिल हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्षा मंत्रालय द्वारा आयोजित प्रथम त्रिसेवा योजना सम्मेलन को क्या कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Defence के एग्जाम के लिए, मोस्टली सीडीएस, एनडीए, हमारे Army के Defence के जितने एग्जाम होते हैं, PARAMILITARY के एग्जाम हैं, उनमें इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। जो हमारी Defence मिनिस्ट्री है उसके द्वारा first tri service planning conference organised की गई है, तो उस सम्मेलन को क्या कहा जाता है? उसका जो सही आंसर है वो है परिवर्तन चिंतन। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। परिवर्तन चिंतन नामक पहली त्रिसेवा सशस्त्र बल योजना सम्मेलन दिल्ली में आयोजित की गई है। इसमें तीनों ही आर्म फोर्स को जो है वो काउंट किया जाता है, जिसमें आपकी इंडियन Army है, ग्राउंड लेवल पे जो काम करती है, नौसेना है जो कि NAVY जो कि वाटर में काम करती है, और जो एयर है, AIRFORCE वायु में जो काम करती है, तीनों ही फोर्सेस को जो है वो इकट्ठा रखा जाता है। तो त्रिसेवा सशस्त्र बल योजना की शुरुआत की गई, उसका नाम रखा गया परिवर्तन चिंतन, और ये अभी हाल ही में नई दिल्ली में आयोजित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली के वनों की सुरक्षा हेतु गठित आंतरिक विभागीय समिति का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया? ये अभी हाईकोर्ट का एग्जाम हुआ था दिल्ली का, तो उसमें इसी तरीके का क्वेश्चन पूछा गया था, जिसमें हरियाणा से रिलेटेड एक क्वेश्चन था कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने पौधों को बचाने के लिए पेंशन योजना जो है वो शुरुआत की गई है। तो ये अभी हाल ही में एग्जाम हुआ, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो देखिए फॉरेस्ट के भी क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं, तो हरियाणा एक ऐसा पहला राज्य बना है जिसमें जो पेड़ लगभग 60 साल के ऊपर का है, 60 साल उसको लगे हुए हो गए हैं, तो जो उसकी सुरक्षा कर रहा है उसको जो है वो एज अ पेंशन के रूप में जो है वो देना स्टार्ट किया है। तो वो हरियाणा सरकार की एक नई योजना है, यूनिक है, इसलिए क्वेश्चन में पूछी जा सकती है। वैसे ही दिल्ली के वनों को सुरक्षित करने के लिए जो नई कमेटी बनाई गई है, इंटरनल डिपार्टमेंटल कमेटी जो बनाई गई है protection of for, forest of Delhi, तो उसके जो अध्यक्ष हैं, उसके जो प्रमुख हैं वो है न्यायमूर्ति नजमी वजीरी। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। और आप ध्यान रखेंगे इनको ग्रीन जज के नाम से भी जाना जाता है। इनका एक निक नेम भी आप यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं, ग्रीन जज के नाम से जो है वो इनको जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, अप्रैल 2024 को सर्वसम्मति से भारतीय राष्ट्रीय सहकारी डेयरी संघ लिमिटेड NCDFI के अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? अभी national corporation dairy federation of India limited NCF, NCDFI national cooperative dairy federation of India limited, इसके प्रेसिडेंट चुने गए हैं अप्रैल 2024 में, जिनका नाम है डॉक्टर मिनेश शाह। ये डॉक्टर मिनेश शाह जो हैं वो अभी हाल ही में चुनाव हुए थे, तो NCDFI के नए अध्यक्ष के रूप में जो है वो चुने गए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अप्रैल 2024 में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड द्वारा विश्व के सबसे वृद्ध जीवित व्यक्ति का खिताब किसे दिया गया है? देखिए इंटरनेशनल लेवल पे बात की जा रही है, वर्ल्ड रिकॉर्ड बना है अप्रैल 2024 में, तो जो सबसे वृद्ध जीवित व्यक्ति हैं उसका आपको जो है वो उनका नाम आपको बताना है, वर्ल्ड ओल्डेस्ट लिविंग पर्सन, जिनके द्वारा गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड अप्रैल 2024 में एक नया रिकॉर्ड बनाया गया, तो उनका जो नाम है वो है जॉन अल्फ्रेड टिनी स्पुड। ये जो है इनके द्वारा नया रिकॉर्ड बनाया गया है। 5 अप्रैल 2024 को इनकी आयु 114 वर्ष जो है वो हुई, तो इनके द्वारा रिकॉर्ड बनाया गया कि ये गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है उसमें विश्व के सबसे वृद्ध जीवित व्यक्ति का खिताब इनको दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और फिलीपींस के रक्षा बलों की समुद्री सहयोग गतिविधि कहाँ आयोजित होगी? जिस तरीके से आर्मी एक्सरसाइज करवाई जाती है वैसे ही अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया और फिलीपींस की एक गतिविधि जो है वो हाल ही में होगी ये आपकी करवाई जाएगी साउथ चाइना सी में, दक्षिण चीन सागर। ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान IIT Indian Institute of Technology ने उन्नत भूवैज्ञानिक मॉडल का उपयोग करके सुरंग परियोजना के प्रदर्शन में सुधार के लिए एसजेवीएन लिमिटेड के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? एक एमओयू बनाया गया है, उसके ऊपर हस्ताक्षर किए गए हैं। तो आईआईटी पटना के द्वारा ये हस्ताक्षर किए गए हैं सुरंग परियोजना के सुधार के लिए एक मॉडल बनाया गया था, तो इसको इम्प्रूव करने के लिए जो टनल प्रोजेक्ट आते हैं उसको इम्प्रूव करने के लिए आईआईटी पटना ने जो है वो एसजेवीएन लिमिटेड के साथ हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगू रामसे जिनका हाल ही में 83 इयर्स की इयर्स में उनका जो है वो निधन हो गया, ये किस क्षेत्र के प्रमुख थे, किस क्षेत्र के साथ जो थे वो ये जुड़े थे गंगू रामसे? तो ये जो थे वो छायांकन जुड़े थे, यानी कि शेडिंग, शेडिंग के क्षेत्र से ये जुड़े थे। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। शेडिंग यानी कि एक तरीके की आपकी फिल्म है, इनके द्वारा जो है वो जैसे क्लासिकल हॉरर फिल्म जो है, हॉरर फिल्म इनके द्वारा डायरेक्ट की गई थी, जैसे कि पुरानी हवेली और तहखाना, तो ये इंपॉर्टेंट है। और इस तरीके के यूनिक क्वेश्चन जो है वो कई बार पूछे जाते हैं। अगर आपने आ, अगर पीजीटी हिंदी का अगर एग्जाम अगर आपने देखा तो उस तरीके के उस काफ़ी डीप क्वेश्चन जो है वो वहाँ पे पूछे गए थे, जिसमें आ, किसी की जो कोई स्टोरी है या किसने किसका निर्देशन किया है, काफ़ी यूनिक जैसी चीज़ें जो है वो पूछी गई थी, तो थोड़ी सी डीप स्टडी वो जो है वो ज़रूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, किस भारतीय नौसेना जहाज को समुद्री डकैती विरोधी अभियानों के सफल संचालन के लिए नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार द्वारा ऑन द स्पॉट यूनियन प्रशासित पत्र से सम्मानित किया गया है? यहाँ पे आपको बताना है ऑन द स्पॉट यूनिट जो अभी हाल ही में naval staff admiral R Hari Kumar के द्वारा उसको कंडक्ट किया गया, तो उसका नाम क्या है? I N S Sharda. I N S Sharda को on the spot unit, on the spot unit के साथ जो है वो सम्मानित किया गया है। ये आप ध्यान रखेंगे, ऑन द स्पॉट यूनिट प्रशासित पत्र के द्वारा उसको सम्मानित किया गया है और इसका उपयोग किया जाता है समुद्री डकैती को रोकने के लिए।
जो भी एंटी पायरेसी ऑपरेशंस होते हैं उनके लिए इसका उपयोग किया जाता है आईएनएस शारदा का। मिराज में बने किन उपकरणों को जीआई टैग प्राप्त हुए हैं? मिराज में ऐसे कौन सी चीजें बनाई गई हैं जिनको हाल ही में जीआई टैग से सम्मानित किया गया है? तो जिसमें जो इंस्ट्रूमेंट है वो है सितार और तानपुरा। सितार और तानपुरा जो है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। सितार एंड तानपुरा को ज्योग्राफिकल इंडिकेशन से जो है वो सम्मानित किया गया है, जीआई टैग इनको प्रोवाइड किया गया है। 30 मार्च को इनको, 30 मार्च 2024 को इनको जीआई टैग जो थे वो प्रदान किए गए थे। नेक्स्ट है, भारतीय तटरक्षक जलीय केंद्र का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? अभी हाल ही में Indian coast guard aquatic centre का उद्घाटन किया गया, उसकी इनऑर्गुनेशन थी, तो कहाँ पे उसको स्टार्ट किया गया? मंडपम में, जो कि तमिलनाडु में है, वहां पे इसकी शुरुआत की गई। इंडियन कोस्ट गार्ड के जो डायरेक्टर हैं जनरल राकेश पाल के द्वारा तमिलनाडु में मंडपम में भारतीय तटरक्षक जलीय केंद्र Indian coast guard aquatic centre का उद्घाटन जो है वो किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब के किस जिले में निवासियों को चुनाव संबंधी जानकारी प्राप्त करने के लिए विशेष वेबसाइट बूथ राबता की शुरुआत की गई है? देखिए इंपॉर्टेंट है, अभी हाल ही में इलेक्शन भी होने वाले हैं, हिमाचल के इलेक्शन भी अभी जो है वो होने वाले हैं। ऑल इंडिया लेवल पे लोकसभा के चुनाव शुरू हो चुके हैं, तो पंजाब की एक नई शुरुआत की गई है जिसमें वो चुनाव से संबंधित जानकारियों को प्राप्त कर सकते हैं और एक नई वेबसाइट लॉन्च की गई है बूथ राबता। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बूथ राबता किस राज्य सरकार की एक इंपॉर्टेंट वेबसाइट है जिसमें इलेक्शन रिलेटेड इंफॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड करवाई जाती है पंजाब वासियों को, तो वो है मलेरकोटला। मलेरकोटला जो है वो पंजाब का एक जिला है, वहां पे इसकी जो है वो शुरुआत की गई है। पंजाब ने मलेरकोटला जिले में बूथ राबता की जो है वो शुरुआत की गई है। वेबसाइट है बूथ राबता डॉट कॉम। इसमें मतदाताओं और मतदान कर्मियों से रिलेटेड जो भी कई बार डाउट रह जाते हैं कि किस तरीके से चुनाव होना है, उसकी डेट कब है, क्या टाइमिंग है, कहाँ पे कौन सी डेट है चुनाव की, तो वो सारी जानकारी जो है वो उसमें दी गई है। आप कमेंट करके जरूर बताएं कि हमारे चीफ इलेक्शन के अध्यक्ष कौन है? ऑल इंडिया लेवल पे एंड हिमाचल लेवल पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है, ये आपको बताना है। नेक्स्ट 18 क्वेश्चन है, द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी पुस्तक के लेखक कौन है? द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी, देखिए बुक से रिलेटेड क्वेश्चन भी ऐड ऑन किए गए हैं, ये आपके इंडिया लेवल के ही क्वेश्चन अब जो है वो स्टार्ट किए गए हैं। पहले इंटरनेशनल लेवल के कुछ क्वेश्चन थे, अब इंडिया लेवल को हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं। द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी एक पुस्तक लिखी गई थी, उसके लेखक आपको बताना है, जिनमें भारत और अमेरिका जैसे देशों में लोकतंत्र की स्थिति और जो भी चुनौतियाँ हैं उनके बारे में बताया गया है। काफी डीप स्टडी जो है वो उसमें बताई गई है। तो द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी के लेखक हैं सैम पितोत्रा। सैम पितोत्रा इसके लेखक हैं और इसका जो विमोचन है, इस पुस्तक का जो विमोचन है, जब इस बुक को रिलीज किया गया तो राज्यसभा की जो सांसद हैं कपिल सिब्बल जी द्वारा, तो उनके द्वारा जो है वो इसको जो है वो रिलीज किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और आप ध्यान रखेंगे इस पुस्तक में भारत और अमेरिका की जो लोकतंत्र की स्थिति है, चुनौतियाँ हैं, उसके बारे में काफी डीप स्टडी जो है वो बताई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 42 वर्षों में मोंटे कार्लो मोनेस्ट के मुख्य ड्रॉ में क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय टेनिस खिलाड़ी कौन बने हैं? स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन है और नया क्वेश्चन है, पहली बार ऐसी कोई चीज हुई है कि देखिए 42 वर्षों में, 42 साल कम नहीं होते हैं, 42 सालों में पहली बार ऐसा हुआ है कि कार्ले मास्टर के मुख्य ड्रॉ में क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय टेनिस खिलाड़ी बने हैं, जिनका नाम है सुमित नांगल। तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिम्बाब्वे की नई स्वर्ण आधारित मुद्रा का नाम क्या है? तो जिग। जिम्बाब्वे की नई अभी आ, हाल ही में गोल्ड बेस करेंसी स्टार्ट की गई है, जिसका नाम है जिग। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ASCRS 2024 वार्षिक बैठक में किस नेत्र चिकित्सालय ने सर्वश्रेष्ठ वैज्ञानिक पोस्टर पुरस्कार जो है वो जीता है? ये आपको बताना है। बेस्ट साइंटिफिक पोस्टर अवार्ड अभी हाल ही में किसके द्वारा जीता गया है? तो डॉक्टर अग्रवाल आई हॉस्पिटल के द्वारा जो है ये बेस्ट पोस्टर पुरस्कार के साथ इसको सम्मानित किया गया है। तो ASCRS इसका मतलब है American Society for Cataract and Refractive Surgery, ये इसकी फुल फॉर्म है। तो एक अमेरिकन सोसाइटी है जो कि काफ़ी सर्वे करती रहती है और बेस्ट साइंटिफिक पोस्टर अवार्ड जो है 2024 का वो डॉक्टर अग्रवाल आई हॉस्पिटल के द्वारा जीता गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड और सेटेलॉजिक के सहयोग से विकसित T S A T one A उपग्रह को किस अंतरिक्ष एजेंसी ने लॉन्च किया है? इंटरनेशनल लेवल का क्वेश्चन है, आपको बताना है। ना, नासा है, सेंस है, इसरो है एंड स्पेस एक्स है। तो इसको लॉन्च किया गया है स्पेस एक्स के द्वारा और ये कंपनी जो है वो एलन मस्क की है। काफी चर्चित ये व्यक्ति हैं। नेक्स्ट, एयर इंडिया में ग्लोबल एयरपोर्ट एसोसिएशन के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया? जयराज शनमुगन को। इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी, Air India all India level का ये क्वेश्चन है, जिसमें अभी हाल ही में global airport operation of Air India के नए हेड अपॉइंट किए गए हैं जयराज शनमुगन जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस कंपनी ने परिधान और फैशन उद्योग के लिए जनरेटिव एआई संचालित platform N I I A dot A I launch किया है? तो ये आपको बताना है ऐसी कौन सी कंपनी है जिसने हाल ही में एआई बेस्ड प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है जो कि फैशन इंडस्ट्री के साथ जो है वो जुड़ा हुआ है। तो वो है नवीन एआई। नवीन एआई जो है ऑप्शन सी इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। ये कंपनी है नवीन एआई जो कि फैशन इंडस्ट्री के साथ जो है वो रिलेट करती है और इन, इनके द्वारा एक नया प्लेटफॉर्म जो है वो स्टार्ट किया गया है एआई की हेल्प से। नेक्स्ट, 14 सदस्यीय Indo Pacific economic framework bloc घरेलू जलवायु तकनीकी उद्यमियों के लिए अपने उत्पादों को वैश्विक निवेशकों के सामने पेश करने हेतु निवेशक फोरम की मेजबानी कहाँ की जाएगी? तो इसमें पूछा गया है कि 14 मेंबर्स अभी हाल ही में इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक फ्रेमवर्क के द्वारा घरेलू जलवायु तकनीक उद्यमियों के लिए जितने भी उत्पाद आते हैं उनको निवेश करने के लिए मेजबानी जो है एक प्लेटफॉर्म तैयार किया जाएगा, तो उसकी मेजबानी कहाँ पे की जाएगी, उसको कहाँ पे उसका जो है वो सेलिब्रेशन या उसको कहाँ पे होस्ट जो है वो किया जा रहा है, तो ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर रहेगा सिंगापुर। इंटरनेशनल लेवल का ये आपके लिए क्वेश्चन रहेगा। मोस्टली Defence एग्जाम, SSC एग्जाम में इसी तरीके के क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अप्रैल 2024 में वित्त मंत्रालय द्वारा एक अधिसूचना में घोषित सोलहवें वित्त आयोग के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, ये हमें बताना है। अभी हाल ही में अपॉइंट किए गए हैं होल टाइम मेंबर, यानी कि फुल टाइम मेंबर, टेम्परेरी नहीं है, फुल टाइम मेंबर, जो कि सिक्सटीन्थ फाइनेंस कमीशन में एक मेंबर के रूप में फाइनेंस मिनिस्ट्री में अपॉइंट किए गए हैं अप्रैल 2024 में, जिनका नाम है मनोज पांडा। ऑप्शन डी इनका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रतिष्ठित टाइम्स बिजनेस अवार्ड 2024 में किस कंपनी को वर्ष का असाधारण एनसीडी जारीकर्ता के रूप में मान्यता दी गई है? ऐसी कौन सी कंपनी है जिसको exceptional NCD issuer of the year Time Business Award 2024 से सम्मानित किया गया है? उसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा मुथूट फाइनेंस। ये आपने कई बार एड में भी देखा होगा, तो इनको जो है ये अवार्ड दिया गया है। ये अभी हाल ही में सेरेमनी नई दिल्ली में आयोजित की गई थी, तो इनको ये अवार्ड 2024 के लिए दिया गया है। नेक्स्ट है, किस इसरो मिशन टीम के द्वारा मिशन टीम को स्पेस फाउंडेशन द्वारा अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए 2024 John L Jack Swigert junior पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपके इंटरनेशनल लेवल पे, स्टेट लेवल के एग्जाम में, नेशनल लेवल के एग्जाम में पूछा जा सकता है, क्योंकि इंडिया की काफी बड़ी उपलब्धि जो है वो रही है चंद्रयान थ्री मिशन। इंपॉर्टेंट है, इसरो की चंद्रयान मिशन टीम को अमेरिका के स्पेस फाउंडेशन द्वारा अंतरिक्ष अन्वेषण के लिए जॉन एल जैक 2024 के लिए स्विगर्ट जूनियर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो चंद्रयान थ्री की टीम थी उनको जो है वो सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी ने साइको साइटोकिस किंग्स का पता लगाने के लिए नैनो सेंसर विकसित करने में हेल्प की है और बड़ी सफलता हासिल की है। तो आईआईटी जोधपुर इसका जो है वो बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। इन्होंने एक नई टेक्नोलॉजी नैनो सेंसर के ऊपर बेस्ड स्टार्ट की है, जो कि डिटेक्ट करती है साइटोकाइनिन्स, साइटोकिन्स का जो है वो पता करती है। इसमें मेन इनका फोकस किया जाता है जैसे कि कैंसर है या जो सीरियस डिजीज हैं, इन्फेक्शंस हैं, तो उनका जो है वो इसमें पता जो है वो लगाया जाता है। ये नैनो सेंसर बेस्ड टेक्नोलॉजी है जिसमें मुख्य रूप से जितनी भी बड़ी-बड़ी बीमारी हैं उनका पता जो है वो लगाया जा सकता है। नेक्स्ट, जल जीवन मिशन के अनुसार लोगों के घरों में नल जल उपलब्ध कराने में कौन सा जिला शीर्ष पर रहा है? जल जीवन मिशन हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट की ये इनिशिएटिव है जल जीवन मिशन। इसमें कौन सा डिस्ट्रिक्ट है? डिस्ट्रिक्ट की बात की जा रही, देखिए स्टेट की बात नहीं है। ऐसा पहला कौन सा जिला है जिसमें लगभग हर घर में एक नल जो है वो उपलब्ध करवाया गया है? तो इसमें तमिलनाडु के नीलगिरी जो जिला है उसने फर्स्ट पोजीशन हासिल की है और उत्तर प्रदेश का महोबा जिला जिसने दूसरा स्थान प्राप्त किया है और उत्तर प्रदेश का महोबा जिला जो है वो पूरे उत्तर प्रदेश में प्रथम स्थान पर रहा है। लेकिन अगर नेशनल लेवल की बात करेंगे तो तमिलनाडु का नीलगिरी जो है वो पहले स्थान पर रहा है। ये ऑल इंडिया की जो है वो एक स्कीम है। एसजेवीएन लिमिटेड के अध्यक्ष एवं प्रबंध निर्देशक सीएमडी के पद के लिए किसकी सिफारिश की गई है? तो इसका राइट आंसर रहेगा सुशील शर्मा। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है प्लानिंग फॉर इंडियाज अर्बनाइजेशन पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? प्लानिंग फॉर इंडियाज अर्बनाइजेशन ये पुस्तक लिखी गई है विद्याधर के फाटक के द्वारा। देखिए बुक से रिलेटेड क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपके लिए बनते हैं, तो ये आपको नाम जो है वो पता होने चाहिए। नेक्स्ट है US India strategic and partnership forum द्वारा यूएस इंडिया टैक्स फोरम का अध्यक्ष या प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? तरुण बजाज को। ये भी इंटरनेशनल लेवल का आपके लिए क्वेश्चन रहेगा। Paytm payments bank most important question है और ये काफी चर्चित था, आप सभी जानते हैं। मार्च एंड फेब एंड में आरबीआई के द्वारा पेटीएम की सर्विस को पूरी तरह से लगभग बंद कर दिया था, क्योंकि उसमें जो भी आपका अगर पैसा उसमें है तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उस पेटीएम बैंक में आप अपना पैसा ऐड ऑन नहीं कर सकते, सिर्फ उसको विड्रॉल कर सकते हैं। चाहे आप ऑनलाइन वहाँ से आप कोई पेमेंट कीजिए या अपने रिचार्ज या बिल्स आप वहाँ पे पे कर सकते हैं, लेकिन पेटीएम बैंक के अंदर जो आपका पैसा है आप उसको ऐड ऑन नहीं कर सकते, उसमें एक्स्ट्रा पैसा आप ऐड नहीं कर सकते। तो उसके जो प्रबंध निर्देशक और सीईओ हैं उनके द्वारा इस्तीफा दे दिया है। तो ये है सुरेंद्र चावला, ठीक है। तो सुरेंद्र चावला जी ने जो है वो 8 अप्रैल 2024 को इस्तीफा की घोषणा जो है वो कर दी थी। आरबीआई के द्वारा पेटीएम पेमेंट्स बैंक की कुछ ऐसी पॉलिसीज थी जिनको आरबीआई के द्वारा पूरी तरह से बंद कर दिया गया और फाइनली पेटीएम के ऊपर जो है वो लंबे समय के बाद एक बैन लगा दिया गया आरबीआई के द्वारा। उद्घाटन राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग 2024-25 का पहला चरण कहाँ आयोजित होने वाला है? फर्स्ट टाइम ऐसा ये चीज हुई है, राष्ट्रीय महिला हॉकी लीग 2024-25 में पहली बार ऐसा ये होने वाला है। तो कहाँ पे इसकी शुरुआत की जाएगी? नेशनल वुमेन हॉकी लीग 2024-25 पहली बार आयोजित होगा रांची झारखंड में। रांची झारखंड में 30 अप्रैल से 9 मई 2024 तक ये चलने वाला है झारखंड के रांची में। नेक्स्ट है, अप्रैल 2024 तक एटीपी रैंकिंग इतिहास में सबसे उम्रदराज विश्व के नंबर वन खिलाड़ी कौन बने हैं? तो नोवाक जोकोविच सबसे उम्रदराज विश्व नंबर वन खिलाड़ी जो हैं ये बन गए हैं। इसरो प्रमुख एस सोमनाथ द्वारा घोषित भारत के चंद्रयान फोर का मिशन का मुख्य लक्ष्य क्या है, ये आपको बताना, देखिए इंपॉर्टेंट है। और 2008 से जब चंद्रयान की शुरुआत की गई थी, चंद्रयान वन, फिर चंद्रयान टू, फिर फाइनली चंद्रयान थ्री जब लॉन्च किया गया, तो हम पूरी तरह से जो है वो सक्सेस वहां पे हमने हासिल की इसरो के द्वारा। तो अभी 2040 में लंबा मिशन है और इंडिया के लिए काफ़ी बड़ी बात है कि जब से इसरो की शुरुआत हुई है 1969 में, 15 अप्रैल 1969 में इसरो की शुरुआत की गई, तब से लेके आज तक इसरो जो है वो अपने स्टेप्स को जो है वो आगे बढ़ाता जा रहा है। कभी भी इसरो ने पीछे मुड़कर जो है वो नहीं देखा। अगर चंद्रयान टू अगर हमारा 99% सक्सेस था, किसी 1% के कारण हम उसको कंप्लीट नहीं कर सके, उसको मैं फेलियर नहीं मानता हूँ, लेकिन अगर हम उसको कंप्लीट नहीं कर सके तो विद इन फाइव ईयर के अंदर अंदर जो है वो हमने चंद्रयान थ्री को लॉन्च किया और उसको सक्सेसफुल जो है वो हमने बनाया। तो पूरे इंटरनेशनल लेवल पे, वर्ल्ड लेवल पे इसरो को जो है वो जाना जाता है। चंद्रयान फोर 2040 में लॉन्च किया जाना है और इसका जो मुख्य लक्ष्य है चंद्रमा पर अंतरिक्ष यात्री को उतारना। जैसे नील आर्मस्ट्रॉन्ग है, बज एल्ड्रिन है, तो ये चंद्रमा पर जाने वाले पहले अंतरिक्ष यात्री हैं पूरे वर्ल्ड लेवल पे। तो 2040 के मिशन में, चंद्रयान फोर में भारत का भी एक मिशन है कि हम अंतरिक्ष यात्री को चाँद पर उतारेंगे और वहाँ से कुछ ऐसे सैंपल्स जो हैं उनको हम कलेक्ट करेंगे। और इसरो के जो प्रमुख हैं वो हैं एस सोमनाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है WHO 2024 global hepatitis report के अनुसार 2022 में वैश्विक हेपेटाइटिस बी और सी रोग भारत में भारत में भारत का कितना प्रतिशत हिस्सा होगा? तो 11.60 वर्ल्ड लेवल पे जो हेपे जो हेपेटाइटिस बी एंड सी की जो बीमारी है वो वर्ल्ड लेवल पे इंडिया में उसमें टोटल 11.60 परसेंटेज जो है वो हिस्सेदारी है। तो ये काफी बड़ी परसेंटेज जो है वो इंडिया के लिए यहाँ पे है। हिग्स बोसोन या गॉड पार्टिकल की भविष्यवाणी करने के लिए जाने जाने वाले नोबेल प्राइज विजेता, जिनको फिजिक्स में नोबेल प्राइज दिया गया था, पीटर हिग्स का 94 वर्ष की आयु में निधन हो गया। तो उस गॉड पार्टिकल को किस नाम से जाना जाता है? देखिए फिजिक्स की अगर आप उसमें रहते हैं, फील्ड में रहते हैं, तो आपको पता ही होगा कि गॉड पार्टिकल क्या है, हिग्स बोसोन है। ऑप्शन ए सही आंसर है। कोई कोई ही ऐसा फिजिक्स का ज्ञानी होगा जिसको इसके बारे में पता ना हो। तो फिजिक्स अगर आप पढ़ते हैं, फिजिक्स में अगर आपका इंटरेस्ट है, फिजिक्स में अगर आपने आगे फर्दर स्टडी की है, तो आपको ये मोस्टली पता होगा कि गॉड पार्टिकल नाम की भी जो है वो कोई एक पार्टिकल है जिसको हिग्स बोसोन के नाम से जाना जाता है। तो इसकी भविष्यवाणी की थी पीटर हिग्स के द्वारा और इन्हीं के नाम से हिग्स बोसोन उसका नाम रखा गया था और उनको इसके लिए नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। एक्चुअल में एक बुक है Higgs boson and God particle. तो गॉड पार्टिकल इसलिए नाम दिया गया क्योंकि हम भगवान को देख नहीं सकते, लेकिन जिस तरीके से फंडामेंटल पार्टिकल्स हैं, एलिमेंट्री पार्टिकल्स हैं, electron, proton, neutron, boson, graviton, फिर फोटोन, न्यूट्रिनो, तो उनको हम देख नहीं सकते। तो जब हमने उस पार्टिकल को जो है वो विजिबल तरीके, विजिबल अगर हमने उसको कर लिया तो फाइनली एक बुक पब्लिश हुई जिसमें लिखा गया कि ये गॉड पार्टिकल है, यानी कि हमने भगवान को देख लिया, इसलिए ये जो है वो काफी ज्यादा फेमस जो है ये पार्टिकल हुआ था और इसके लिए इनको नोबेल प्राइज से भी सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है आईपीएल में कम से कम 100 कैच, 1000 रन और 100 विकेट की उपलब्धि करने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये हैं सीएसके के हैं, चेन्नई सुपर किंग के ऑलराउंडर हैं रविंद्र जडेजा, जिन्होंने आईपीएल में 100 कैच, 1000 रन और 100 विकेट की उपलब्धि जो है वो हासिल की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेपाल ने यूपीआई को बढ़ावा देने के लिए किस कंपनी ने ई सेवा और हैन पोखरा के साथ साझेदारी की है? तो आपको पता होगा कि इंडिया में यू इंडिया एक ऐसी कंट्री है, भारत एक ऐसा देश है जिसने वर्ल्ड लेवल पे, अगर इंटरनेशनल लेवल पे बात करूँ तो ऑनलाइन में इंडिया फर्स्ट पोजीशन पे आता है, जिसमें एक दिन में लगभग लाखों करोड़ों के हिसाब से यूपीआई जो है वो की जाती है, ऑनलाइन पैसा जो है वो ट्रांसफर किया जाता है। सबसे ज्यादा इंडिया की हिस्सेदारी इसमें रहती है। तो नेपाल में भी यूपीआई को बढ़ावा देने के लिए फोन पे ने जो है वो साझेदारी, फोन पे जो है वो साझेदारी करेगा ई सेवा और हैन पोखरा के साथ। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फोन पे जो है वो एक ऐसा एप्लीकेशन है जो यूपीआई के माध्यम से डिजिटलाइजेशन करेंसी को जो है वो काफी बढ़ावा देता है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय महिला हॉकी टीम का कोच किसे नियुक्त किया जाएगा? तो दोबारा से हरेंद्र सिंह को भारतीय महिला हॉकी टीम के कोच से नियुक्त किया जाएगा। इनको 2012 में द्रोणाचार्य पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है और ये भारतीय महिला हॉकी टीम के मेन कोच हैं। द्रोणाचार्य अवार्ड जो है ये दिया जाता है बेसिकली गुरुओं को, जो कोच हैं, जो अनुभवी जो गुरु हैं, उनको ये दिया जाता है द्रोणाचार्य अवार्ड। नेक्स्ट है क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 24 के अनुसार इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी में, यानी कि इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी में आईआईटी बॉम्बे की रैंक कौन सी रही है? तो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 के अनुसार फोर्टी फिफ्थ नंबर पे आईआईटी बॉम्बे जो है वो रहा है इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के मामले में। 2023 की अगर बात करूँ तो फोर्टी सेवंथ नंबर पे था आईआईटी बॉम्बे और इस बार 2024 में दो पोजीशन जो है वो हासिल उसने किए हैं, तो 45 नंबर पे जो है ये पहुँच गया है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स नियंत्रण बोर्ड में पुनः किसे चुना गया है? <clears throat> री इलेक्ट हुए हैं इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड में, जिनका नाम है जगजीत पवाड़िया। जगजीत पवाड़िया जी को अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड में दोबारा से जो है वो नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा बैंक लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक बन गया है? लक्षद्वीप आप जानते हैं हमारी यूटी है, भारत की केंद्र शासित प्रदेश है और काफी चर्चित रहा था जब प्रधानमंत्री मोदी जी जो है वो साउथ की यात्रा में गए थे तो काफी चर्चित ये रहा था। तो लक्षद्वीप में पहली शाखा खोलने वाला जो पहला प्राइवेट बैंक है वो बन गया है HDFC bank. First private bank to open a branch in Lakshadweep. UT में पहली ब्रांच एचडीएफसी के द्वारा जो है वो खोली गई है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, नौसेना बेस कारवार में नए 350 मीटर लंबे घाट का उद्घाटन अभी हाल ही में किसने किया? तो आर हरि कुमार, जो कि नौसेना के प्रमुख हैं, एडमिरल आर हरि कुमार के द्वारा जो है वो बेस कारवार में नए 350 मीटर लंबे घाट का उद्घाटन जो है वो किया गया है। नेक्स्ट, अमेरिकी फुटबॉल के दिग्गज खिलाड़ी सिम्पसन का 76 वर्ष की आयु में निधन हो गया। तो इनको किस वर्ष pro football hall of the fame में शामिल किया गया था? 1985 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में 57 किलोग्राम वर्ग में भारत के लिए किसने रजत पदक हासिल किया है? तो 19 वर्षीय खिलाड़ी हैं उदित, भारत के 19 वर्षीय खिलाड़ी हैं उदित, जिन्होंने हाल ही में 2024 में 57 केजी एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप, एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2024 में सिल्वर मेडल हासिल किया है। तो ये हमारे सारे एमसीक्यू क्वेश्चन रहेंगे अप्रैल 2024 के। इसके बाद हमारे कुछ वन लाइनर क्वेश्चन है, आप इनको यहाँ से रीड कर सकते हैं। जितने भी अभी तक हमने क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस किए वो सारे आपके वन लाइनर फॉर्म में आपके पास यहाँ पे दिए गए हैं। जैसे कि रक्षा मंत्रालय द्वारा आयोजित प्रथम त्रिसेवा योजना सम्मेलन को क्या कहा जाता है? परिवर्तन चिंतन। जितने भी क्वेश्चन अभी हमने यहाँ पे डिस्कस किए हैं वो हमारे सारे यहाँ पे क्वेश्चन रहेंगे। कुछ नए क्वेश्चन भी ऐड ऑन किए गए हैं, जैसे विश्व स्वास्थ्य दिवस, वर्ल्ड हेल्थ डे जो होता है 7 अप्रैल को, उसकी जो थीम रखी गई थी माई हेल्थ माई राइट, ये इसकी थीम रखी गई थी। तो कुछ नए क्वेश्चन भी जो हैं वो यहाँ पे डाले गए हैं। जैसे N C D F I ये हमने पढ़ लिया, डॉक्टर मिनेश शाह को जो है वो उसके अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। कुछ हमारे जितने भी अभी तक हमने क्वेश्चन यहाँ पे किए हैं उन सभी का वन लाइनर फॉर्म है, ताकि यहाँ पे आपकी जो प्रैक्टिस है उसमें कोई कमी ना रह जाए। आप उसको अपनी तरफ से जो है वो ट्राई करें कि जो क्वेश्चन अभी तक हमने डिटेल वाइज स्टडी किए आप उनको चेक करें कि क्या आपके वो सही आंसर यहाँ पे रहते हैं या फिर नहीं रहते हैं। ये टोटल ऑलमोस्ट हमारे 50 के अराउंड सारे के सारे क्वेश्चन होते हैं वन लाइनर में, उससे ज़्यादा भी हमारे हो सकते हैं। तो इसमें आप जो है वो क्वेश्चंस को चेक कीजिए और जो भी नए क्वेश्चन यहाँ पे अगर आपको मिलते हैं आप उनको अपने नोट्स की फॉर्म में जो है वो बनाइए और जितने क्वेश्चन हैं उनको आप रिवाइज कीजिए कि क्या हमने जो पहले क्वेश्चन पढ़े अब उसका आप राइट आंसर यहाँ पे दे पा रहे हैं या नहीं दे पा रहे हैं। तो ये हमारे कुछ ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि ऑलमोस्ट 50 प्लस ये क्वेश्चन है, तो ये आपके लिए सारे अप्रैल 2024 के करंट अफेयर के क्वेश्चन रहेंगे। एंड देन इसके जो है वो इंग्लिश मीडियम के भी क्वेश्चन हमारे रहते हैं सारे, जो अभी हमने हिंदी मीडियम में डिस्कस किए सारे आपके बाइलिंगुअल फॉर्म में रहते हैं, इंग्लिश मीडियम में सारे आपके ये क्वेश्चन जो हैं वो रहते हैं। जैसे अभी हमने डिस्कस किया N C D F I के अध्यक्ष मिन, मिनेश शाह को नियुक्त किया गया है अप्रैल 2024 में। तो सारे आपके बाइलिंगुअल क्वेश्चन आपके लिए रहते हैं। तो आई होप आपको ये करंट अफेयर की क्लास काफ़ी अच्छी लगी। आप साथ साथ में नोट्स अगर इसके नहीं बनाते हैं तो आप हमारी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं हमारे एप्लीकेशन के थ्रू। प्ले स्टोर के ऊपर आप जाइए, Vijaypath गवर्नमेंट एग्जाम प्रेपरेशन आप लिखिए, Vijaypath Education अगर आप टाइप करेंगे आपको एप्लीकेशन विजिबल हो जाएगी। ये हमारा लोगो है। इस तरीके की एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी है प्ले स्टोर से, आप उस पर फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर्ड कीजिए, देन आप अपने आईडी पासवर्ड से उसमें लॉगिन कीजिए एंड सेलेक्ट कीजिए कि आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप वहाँ पे स्कूल स्टूडेंट है। करंट अफेयर दोनों के लिए ही ज़रूरी है। स्कूल स्टूडेंट में एनडीए है, आ, फिर देन आपके पास सैनिक स्कूल है, या अगर आप सैनिक स्कूल के अलावा नवोदय की अगर तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ के लिए भी आपके लिए कुछ क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ही रहेंगे। देन आप रजिस्टर करने के बाद उसके ऊपर आप ज्वाइन कीजिए। अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो गवर्नमेंट एग्जाम के ऊपर आप क्लिक करेंगे, देन आपके पास एक टैब ओपन हो जाएगा जिसमें आप हमारे करंट अफेयर के टैब के ऊपर क्लिक करके उसमें मंथली, वीकली एंड डेली की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में हमारा वीडियो लिंक भी वहां पे रहेगा। यूट्यूब के साथ साथ आप उसको हमारी एप्लीकेशन में भी प्ले कर सकते हैं। आई होप आपको यहाँ तक करंट अफेयर क्लियर है। हम जल्दी ही नई क्लास के साथ आपसे जुड़ेंगे जिसमें हिमाचल के अप्रैल 2024 के करंट अफेयर को हम डिस्कस करेंगे। ये हमारा करंट अफेयर का सेशन ऑल इंडिया लेवल का रहेगा जिसमें हमने National level and international level के ऊपर अप्रैल 2024 के currentaffairs को समझा। कुछ समय के बाद एक दो दिन के अंदर अंदर आपको हिमाचल का भी currentaffairs देखने को मिलेगा, जिसमें अप्रैल 2024 के क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। सो, आप वीडियो को एक बार लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। जल्दी ही नई क्लास के साथ मैं आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।